सहजन की फली में इतना विटामिन प्रोटीन होता है कि बाकी की सब्जियाँ तो इसके सामने कुछ भी नहीं है। हफ्ते में आप एक बार भी बना के खा लोगे तो आप कई बीमारियों से बच सकते हो। नमस्कार, मेरा नाम sitakumawat और मेरे चैनल sitascooking में आपका एक नए vedio में स्वागत है। आज बनाएंगे सहजन की फली की सब्जी। इस फली को अलग अलग जगह अलग अलग नाम से जाना जाता है। कई जगह इसको सिंग बोलते हैं, कई जगह इसको सहजन बोलते हैं और कई जगह इसको मुनगा भी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। और vedio पसंद आई तो प्लीज़ vedio को लाइक शेयर करना। ये देख सकते हो, ये मैंने बड़ी वाली सहजन की फली ली है। एक सहजन की फली तो एकदम सीधी रहती है, उसमें कोई भी टेढ़ा मेढ़ापन नहीं रहता है, लेकिन ये थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी रहती है। लेकिन ये बड़ी भी हो जाती है, यानी मोटी भी हो जाती है तो भी कच्ची रहती है। ये देख सकते हो, मैं काट के दिखा रही हूँ आपको। और इस तरीके से आप छिलका भी निकालोगे तो छिलका भी निकाल सकते हो। और मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ आपको, ये देख सकते हो, तोड़ने पे आसानी से टूट रही है और अंदर से एकदम कच्ची है, बिल्कुल भी पके हुए बीज नहीं है इसमें से, आप देख सकते हो। और एकदम गुद्दा से भरपूर है। जितना पल्प होगा फली में उतनी ही टेस्टी सब्जी बनेगी। देख सकते हो, मैं तीन इंच की साइज में या ढाई इंच की साइज में कट कर रही हूँ इसको। आप अपने पसंद से छोटे बड़े साइज में कट कर सकते हो इसको। बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से सब्जी बनाना। मैं ज़्यादा ना ही मसाला डालूंगी और ना ही ज़्यादा मसाले को पीस के डालूंगी, ऐसे ही खड़े खड़े मसाले से सब्जी बनाऊंगी। बहुत ही गजब की सब्जी बनती है। और आप ये सब्जी को बिना उबाले भी बना सकते हो और इस तरीके से आप हल्का हल्का छिलका भी निकाल सकते हो, लेकिन मैं छिलका नहीं निकालूंगी इसका, ऐसे ही बनाऊंगी। सींग फली को मैंने पूरी को कट कर लिया है, तीन इंच के साइज में मैंने कट किया है। आप छोटी बड़ी साइज में कट कर सकते हो। और अब ये कढ़ाई में एक लीटर पानी गर्म करेंगे और गर्म पानी में ये फली को डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे। सब्जी हमारी टेस्टी बनेगी, नमक से फीकी नहीं बनेगी। और इसको पाँच मिनट तक उबाल लेंगे। आप नहीं उबालना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो। ढक्कन लगा देंगे और मीडियम गैस पे पाँच मिनट उबलने देंगे। सींग हमारी उबल रही है, तब तक हम थोड़ी आगे की तैयारी कर लेंगे। थोड़ा लहसुन लिया मैंने, लहसुन ये सब्जी में थोड़ा ज़्यादा डालते हैं तो अच्छी बनती है। दो तीन छोटी वाली हरी मिर्ची लिए मैंने और एक टमाटर और एक प्याज लिया है। प्याज और टमाटर को बारीक बारीक काट लेंगे। आप इसको पीस के डालना चाहते हो तो पीस के भी डाल सकते हो, लेकिन मैं ऐसे ही डालूंगी बारीक बारीक काट के। बहुत ही गजब की सब्जी बनती है। और मसाला पीस के भी सब्जी बनाने का vedio मेरे चैनल पे डाला हुआ है, आप वो देखना चाहते हो तो वो भी देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी मैं। ये देख सकते हो, प्याज और टमाटर को मैंने काट लिया है और हरी मिर्ची और लहसुन को भी मैंने दरदरा सा कूट लिया है, ज़्यादा बारीक नहीं कूटा है। अगर आपको यही सब्जी में मसाला पीस के डालना है तो ये सारे मसाले को आप मिक्सर में बारीक बारीक पीस लीजिए, ग्रेवी वाली सब्जी आप बनाना चाहते हो तो। और ये देख सकते हो, इधर हमारी फली भी अच्छे से उबल गई है। ज़्यादा देर तक नहीं उबाला मैंने, सिर्फ पाँच मिनट ही इसको उबाला है। पाँच मिनट में अच्छे से उबल जाती है फली। ये देसी वाली सींग है, इसको उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। वो दूसरी फली आती है एकदम सीधी रहती है, उसको उबलने में आठ से दस मिनट लगता है। और ये सींग की फली सर्दी के मौसम में ही मिलती है और वो दूसरी फली आती है वो बारह महीने मिलती है। ये देख सकते हो फली हमारी अच्छे से उबल गई है, इसका पानी अलग निकाल दिया है। और ठंडे होने के बाद में मैं हल्का सारा लगाते इसको अलग अलग पीस में कर रही हूँ। और ये देख सकते हो गुद्दे से भरपूर है एकदम, बहुत सारा पल्प है इसमें। और बीज तो बिल्कुल भी पके नहीं है, एकदम कच्चे हैं। अभी सब्जी बनाएंगे। सब्जी बनाने के लिए एक कढ़ाई में एक बड़ी चम्मच तेल की डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद में जीरा डाल देंगे।
जीरा चटक जाए उसके बाद में बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हो तो लहसुन प्याज को स्किप कर देना, अगर खाते हो तो बारीक बारीक काट के डालना। अभी प्याज को दो तीन मिनट तक भुनेंगे, हल्का कलर चेंज होने तक भुनेंगे। और दो तीन मिनट बाद में इसमें मैंने दरदरा कूट के हरी मिर्ची और लहसुन और अदरक को लिया है। आप चाहो तो बारीक पीस के भी ले सकते हो या फिर लहसुन अदरक का पेस्ट भी ले सकते हो। ये भी साथ में डाल देंगे और इसको भी भुनेंगे अच्छे से, बहुत अच्छी खुशबू आने तक भुनेंगे। और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देना है। लो टू मीडियम गैस पे मसाला हल्का हल्का भुनता जाएगा और बीच बीच में चम्मच चलाते जाएंगे। मसाला भुन रहा है तब तक हम छोटी सी और तैयारी कर लेंगे। इससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। अभी एक कटोरी लेंगे और कटोरी में एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। मसाला आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हो। अभी एक चम्मच ले रही हूँ मैं, इसमें मैंने मसाला जो घर पे ही बना के रखा है, इसका मैं वीडियो में बार बार जिक्र करती हूँ, इसका वीडियो मेरे चैनल पे है, आप जाके ज़रूर देखना। एक चम्मच ये मसाले की डाल देंगे। अगर आपके पास में ये मसाला नहीं है तो आप पाव भाजी मसाला या फिर मैगी मसाला कोई भी मसाला डाल सकते हो। अभी जो फली उबाल के ली थी उसका पानी निकाला था, वो मैंने अलग निकाल लिया था बर्तन में, वही पानी इसमें डालेंगे ताकि हमें पूरा प्रोटीन मिले सब्जी में। और हल्का सा भिगो लेंगे दो मिनट के लिए, तब तक हमारा मसाला भी इधर भुन जाएगा। ये देख सकते हो मसाला भी इधर हमारा अच्छे से भुन गया है, बहुत ही अच्छा कलर आया इसका, गोल्डन कलर हो गया है मसाले का, प्याज और लहसुन का। अभी जो मसाला भिगो के लिया था एक बार मिक्स कर लेंगे और ये मसाला भिगा हुआ इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और तीन से चार मिनट तक ये मसाले को पकाएंगे, जब तक कि ये मसाला तेल नहीं छोड़ दे वापस, जब तक पकाएंगे मसाले को और बहुत अच्छी खुशबू आने लगे तब तक ये मसाले को पकाना है। मसाले का कलर देखते ही आपको पता चल रहा होगा कि सब्ज़ी कितनी अच्छी बनेगी। और वही कटोरी में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और वो डाल दिया है ताकि मसाला भी बिल्कुल वेस्ट नहीं जाए और मसाला अच्छे से पक जाए, क्योंकि मसाला को पकने में भी थोड़ा टाइम लगेगा तो अच्छी सब्जी बनेगी। साथ में ही मैं डाल रही हूँ एक बारीक कटा हुआ टमाटर, इसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और अभी साथ ही में स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक कम ज़्यादा डाल सकते हो, मैंने एक चम्मच डाला है। और साथ ही में अभी ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार मिनट तक लो टू मीडियम गैस पे मसाले को अच्छे से पकाएंगे ताकि मसाला अच्छे से पक जाए और एकदम गजब की सब्जी बने। अभी आप देख सकते हो तीन से चार मिनट हो गए हैं, मसाला अच्छे से पक गया है, मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको इसमें कोई और अदर मसाला डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो, जैसे कि गरम मसाला, फिर चाट मसाला या फिर आमचूर, कोई भी मसाला अपने पसंद से डाल सकते हो। मैंने कोई भी अदर मसाला नहीं डाला है, घर पे जो मसाला मैंने बना के रखा है वही मसाला डाला है और उससे बहुत ही गजब की सब्जी बनती है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको बाद में सब्जी पूरी रेडी होने के बाद में हरा धनिया डालना है तो आप डाल सकते हो, मैंने पहले ही डाला है ताकि हल्का सा पक जाए। मैं फली को डालने के बाद में बिल्कुल भी नहीं पकाऊंगी ये सब्जी को। उबली हुई सींग की फली डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देख सकते हो, अच्छे से मिक्स कर लेना है और हल्के हल्के चम्मच को चलाते चलाते मिक्स करना है, नहीं तो फली में से एकदम रेसे अलग अलग हो जाएँगे। सब्जी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। अभी पंद्रह से बीस सेकंड के लिए इसको ढक्कन लगा के ऐसे ही छोड़ देंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे। पंद्रह से बीस सेकंड बाद में देखेंगे कि सब्जी में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अगर आपको इसको तरी वाली सब्जी बनाना है तो थोड़ा गर्म पानी करके आप इसमें डाल सकते हो। अगर तरी वाली नहीं बनाना है तो आप इसको ऐसे ही खा सकते हो। रोटी, पराठा, पूड़ी के साथ में आप खा सकते हो। अगर आपको चावल के साथ में इसको खाना है तो आप थोड़ी सी तरी वाली सब्जी बनाना, यानी थोड़ा गर्म पानी करके आप डाल सकते हो। तरी वाली हो जाएगी। यही सब्जी में पानी डाल दोगे तो ये तरी वाली हो जाएगी। यही सब्जी को आप सूखी रख लोगे तो सूखी सब्जी बन जाएगी। अगर आप ये सब्जी में आलू डालना चाहते हो तो आलू भी डाल सकते हो। दोनों की मिक्स सब्जी भी अच्छी बनती है, लेकिन मैंने ना ही तरी वाली बनाई है और ना ही आलू मिक्स करके बनाया है। खाली सिंग फली की सब्जी बनाई है, बहुत ही गजब की बनी है। मेरे यहाँ ऐसी बनती है और सब चाव से खाते हैं। और एक रोटी की जगह चार रोटी कब खा जाओगे आपको पता ही नहीं चलेगा। सहजन की फली की सब्जी हमारी बनके तैयार है। आप भी इसी तरीके से बनाना और इन्जॉय करना और कमेंट करके बताना कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।